नाथ संपर्दाय के शिव वतारी गुरू गोरक नाथ की पावन भूमी गोरकपूर यह पूर्वी उत्रप्रदेश का नेपाल से सटा तराई का इलाका है विभिन नदियों और सुंदर घनेवनों से घिरा हुआ ये भूभाग आने वाले समय में इको टूरिज्म की दृष्टी से प्रदेश के नक्षे पर चमकने को तयार है शहर गोरकपूर की पहचान 737 हेक्टेर में फैली रामगढ़ जील से भी है किवन दंती है कि प्राची इनकाल में इस ताल के स्थान पर एक प्राची नगर था जो किसी रिशी के श्राप से ध्वस्त हो गया और वहां ताल बन गया उत्तर प्रदेश सरकार ने इसे एक प्रेटकिस्थल के रूप में विक्सित किया है नौका विहार और लाइट एंड साउंड का कार्यक्रम यहां के प्रमुख आकर्शन है रामगढ़ जील उत्तर प्रदेश का पहला अधी सूचित वेटलैंड है जिसे रामसर साइट्स की सूची में शामिल किये जाने का प्रस्ताव है उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा प्रियटकों को आकर्शित करने और एको टूरिज्म को बढ़ावा देने के लिए 75 करोड की लागत से एक International Water Sports Complex भी निर्मित किया जा रहा है हर शाम बड़ी संख्या में लोग यहां प्रकर्ती का आनंद लेने के लिए आते हैं रात को तो इसकी छटा देखने लायक होती है गोरकपूर शहर को इको टूरिज्म के नक्षे में सबसे उपर रखने के लिए यूपी सरकार ने इसी ताल से सटे 121 एकर छेतर में शहीद अश्वाकुलाखा प्राणी उद्ध्यान भी स्थापित किया है इस प्राणी उद्ध्यान का लक्ष वन्य जीवन के संग्रक्षन एवं संमर्धन के साथ लोगों का मनरंजन करते हुए उन्हें वन्य जीवन के प्रती सम्वेद्यन शील भी बनाना है इस चिडिया घर का निर्मान कार फिलहाल अपने अंतीम चरण में है इस प्राणी उद्ध्यान में विशेश रूप से उत्तर प्रदेश का पहला इंडोर बेटरफलाई पार्क भी बनाया गया है जिसमें 40 से अधिक परजातियों की तितलियां आकरशन का केंदर रहेंगी इसके परिसर में 34 एकड का हिस्सा वेट लेंड का भी है ये प्रदेश का इक लौता चिडिया घर है जिसके पास हरे भरे विभिन परजातियों की योवा पेड़ों और जलिये वनस्पतियों से भरा हुआ अपना वेट लेंड है हर वर्ष जब तापमान गिरने लगता है तो बड़ी संख्या में प्रवासी पक्षी आते हैं शहर के पूर्वी छोर पर गोरखपूर कुशिनगर राजमार परिस्थित ये वना च्छादित धुभाग कुसम ही जंगल कहलाता है इसका कुलक्षेतर 2000 हेक्टेर है और इसमें विभिन परजाती की वनस्पतियां और सागोन के पेड़ है इसी जंगल के 50 हेक्टेर के भाग में यूपी सरकार ने सिटी फॉरेस्ट योजना की घोशना की है इस आधुनिक परियोजना में इको फ्रेंडली सुरम में वातावरन उपलब्द कराया जाएगा जिसमें नौलेज पार्क, एडवेंचर गेम्स की विवस्था के साथ ही साइक्लिंग ट्रेक का निर्मान भी किया जाएगा इसी जंगल के मध्यभाद में इस्थित बुढिया माता के सिध्ध मंदिर में आप सड़क से 900 मीटर पैदल चलकर पहुँट सकते हैं माना जाता है कि माता के दरबार में सब की मन्नतें पूरी हो जाती है नवरात्री में नेपाल और बिहार से बड़ी संख्या में शिर्धालू यहां दर्शन करने आते हैं और विभिन धार्मिक अनुष्ठान करते हैं कुसम ही जंगल के भीतर ही विनोद्वन है इसे मिनी जू भी कहा जाता है जिसमें तरहा तरहा के पक्षी सर्प और हिर्णों की कई पर जातिया है यह शहर के लोगों के लिए हमेशा आकर्शन का केंदर रहा है इस परिसर से सटेव वन विभाग का एक गैस्ट हाउस भी है जिसका बहुत बेहतर रख रखाव किया जाता है परगापुर्ताल महाराजगन जिले के आनन नगर के पास इस्थित है 69 हेक्टेर का ये विशाल जलाशे अपने अदभुत सौंदरिय के लिए जाना जाता है इसका अदभुत विस्तार इसे अपने आप में अलग बनाता है परगापुर्ताल को उत्तर प्रदेश सरकार कच्छों और मगर मच्छों के परजनन एवं संगरक्षन केंदर के रूप में बिक्सित करने और इसका सुंदरी करण करने जा रही है आने वाले समय में ये इको टुरिज्म का प्रमुख केंदर होगा चारों तरफ से सघन वनों से घिरे होने के कारण वन रक्षक वन संपदा की रक्षा करने के लिए इस ताल में सघन पैट्रोलिंग भी करते हैं ये गोरकपूर शहर से लगभग 51 किलोमिटर की दूरी पर स्थित है इसके किनारे पर प्राचीन लहडा देवी का मंदिर एक सिधिस्थान है महाभारत काल का ये मंदिर घने जंगलों से घिरा हुआ था और पह नदी के किनारे स्थित था कहा जाता है कि पांडव अपने अज्यातवास के दौरान यहां आये थे यहां बड़ी संख्या में शृद्धालो अपनी मनों कामना प्रून करने के लिए आते हैं और धार्मिक अनुष्ठान करते हैं इसका प्राची नाम अद्रौना देवी मंदिर था चीनी यातरी हुए इंसान नहीं अपनी पुस्तक में इस स्थान का उले किया है आने वाले समय में गोरकपुर को इको टूरिज्म के ख्षेतर में एक महतपून स्थान दिलाने में इसकी भूमी का महतपून होगी